निर्णय ले लिए कि जब हम अब दुमका से हमें टिकट मिला भी नहीं तो फिर पार्टी से दूर जाने में ही भला है।
महाराष्ट्र और झारखंड में जब से विधानसभा चुनावों की घोषणा हुई है, तब से ही सभी पार्टी अपनी अपनी तैयारी में लग गई हैं, जिसमें बीजेपी ने महाराष्ट्र में बेशक अपनी सभी चुनावी पैतरे आजमाने शुरू कर दिए हों और एक बार फिर अपने डिवाइड एंड रूल वाले पॉलिटिक्स में आगे बढ़ रही हो, लेकिन झारखंड में उसका हाल बुरा हो गया है, जहाँ बीजेपी को विपक्ष के लोग तो आँखें दिखा रहे हैं, लेकिन झारखंड के चुनाव में बीजेपी को सबसे बड़ा धोखा अपनों ने ही दिया है। हम आपको बताते चलें कि इसी को लेकर दैनिक भास्कर के पॉलिटिकल न्यूज एडिटर केपी मलिक ने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा भी था। झारखंड में भाजपा नेता लुइस मरांडी, कुणाल षाड़ंगी, गणेश महली और चुन्ना सिंह के सीएम हेमंत सोरेन के आवास पहुँचने की खबर है। सभी के जेएमएम में शामिल होने की संभावना है। अब इधर मीडिया में ये खबरें उड़ रही हैं कि थोड़ी देर बाद इन दिग्गज नेताओं के जेएमएम यानी कि झारखंड मुक्ति मोर्चा में शामिल होने की खबरें भी आने लगी हैं, जिसने बीजेपी आलाकमान की नींदें उड़ा दी हैं। इस मामले में इन बागी नेताओं ने खुलकर अपना पक्ष भी रखा, क्योंकि उनका सीधा आरोप था कि उन्होंने बीजेपी पार्टी को काफी समय दिया, बावजूद इसके बीजेपी हमेशा उन पर मनमानी ही करना चाह रही थी। यहाँ तक कि उन्हें उनके मनपसंद सीट से चुनाव लड़ने की भी आज़ादी नहीं मिल रही थी, जिस वजह से उन्हें ये कदम उठाना पड़ा। खैर, बीजेपी में ये कोई बड़ी बात नहीं है, समझने वाले ये खूब समझते हैं कि अगर बीजेपी में रहना है तो सीट पर चुनाव लड़ने से लेकर हर एक छोटे बड़े काम में होता वही है जो शीर्ष नेतृत्व का आदेश होता है। ऐसे में इसी वजह से परेशान होकर इन नेताओं ने जेएमएम का रुख किया। हम आपको बताते चलें कि बीजेपी लुइस मरांडी को हेमंत सोरेन के खिलाफ बरीहाट सीट से चुनाव लड़वाना चाहती थी, जबकि लुइस दुमका सीट से चुनाव लड़ना चाहती थी। वो लुइस मरांडी ही थी जिन्होंने लोकसभा चुनाव 2014 में पहली बार हेमंत सोरेन के खिलाफ सीट जीतकर कमल का फूल खिलाया था। बीजेपी से जेएमएम में आने के बाद उन्होंने मीडिया से बात करने में क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं।
हमने भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर झारखंड मुक्ति मोर्चा का सदस्य सदस्यता ग्रहण किया है या झारखंड मुक्ति मोर्चा परिवार में हम शामिल हो गए हैं। जैसे मेरे सामने एक परिस्थिति सामने आ गई थी कि और पार्टी ने आ, मुझे कहा कि आपको बरहेट से चुनाव लड़ना होगा, तो हमने कहा कि हम बरहेट से चुनाव नहीं लड़ सकते क्योंकि पिछले 24 साल से पिछले 24 साल से हम दुमका के जनता के सेवा में हम लगे हैं और एक हर हवा पानी ईटा पत्थर हर चीज़ से एक चीर परिचित हम वहाँ से हैं, तो इसीलिए हम वहाँ से चुनाव नहीं लड़ेंगे। और इतना बोलने के बाद भी पार्टी ने घोषणा भी कर दिया, घोषणा भी कर दिया और दुमका में किसी और का नाम सामने आ गया।
तो इसीलिए हम निर्णय ले लिए कि जब हम अब दुमका से हमें टिकट मिला भी नहीं तो फिर पार्टी से दूर जाने में ही भला है। तो हम ये कह सकते हैं।
इस तगड़े झटके के बाद अब बीजेपी की तरफ से क्या कदम उठाए जाते हैं और वो यहाँ पर इस नुकसान की भरपाई कैसे करते हैं, ये हमें आने वाला वक्त ही बताएगा। इस खबर में इतना ही। ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहिए हैशटैग भारत।